इसके अलावा नमो एम या माईगोप के ओपन फॉरम में पोस्ट कर सकते हैं तो याद रखें 26 नौमबद सुभह 11 बचे मन की बात बंदी जीवन हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें और इन अंग्रेजों को मनमाने करने देंगे नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारी इस खास पेशकश्पे मैं हूँ जयासनहा और हम हाजिर हैं इफी के रंग सरमा के संके इस बेहत खास संसकरण के साथ यह हम आपके लिए ला रहे हैं स्पेशल कवरेज गोवा से जहां गोवा की राजधानी पंजी से जहां पर शुरबात हो गई है भारत के अंतराश्ट्रे फिल्ब महुत सब के 54 संसकरण की बेहत शांदार बेहत यादकार और बेहत भवेट तो अगले आदे घंटे में आपको दिखाएंगे इफी 2023 की सारी हलचल और साथ ही इसके पहले दिन्यानी की उद्गातन समारों से जुड़ी ट्रेशल कवरेज क्या नाशनल क्या इंटरनाशनल भारत के अंतराश्ट्रे फिल्ब महुत सब के 54 संसकरण में ऐसा लगा थितारे जमी पर उतराएं इफी 2023 के रेट कापिट पर हम नहीं देखा थितारों का जमावडा जीहां दुनिया भर से थितारे पहुंचे इफी रेट कापिट पर आई आपको दिखाते हैं इसकी एक जलक कर दो पर आई मैं बढ़ाई देता हूँ गोवा में जो हमारे 17 साल हुए है एक नई उडान भरी है इफी गोवा ने इस बार तीन गुना जादा लगबग तीन हजार फिल्मों का आना पुरी दुनिया भर से अपने आप में दिखाता है कि इफी में बहुत इंटरस्ट बढ़ा है 20 प्रतिशत सालाना हमारी मार्केट बढ़ रही है मीडिया एंटर्टेन्मेंट इंडस्री की और जो पोस्ट प्रडक्शन का काम यहां पर आ रहा है जो फिल्मों के निर्मान का हो रहा है वो अपने आप में एक नई रूची खड़ी कर रहा है दुनिया भर की अनिमेशन हो विजुल एफेक्ट्स हो गेमिंग हो कॉमिक हो यह दिखाता है कि भारत में दुनिया की रूची है आज एक बड़ी घोश नाम करने वाले हैं फिल्म पॉलिसी को लेके लेकिन उससे पहले मैं इतना कहूं कि OTT अवार्ड्स हो या हमारे फिल्मों के अवार्ड्स हो इसमें भारतीय कॉंटेंट की एक धूम दुनिया भर में मची है लास्ट येर जैसे हमने आरारार से लेके एलफेंट विस्वरर्स तक से डॉक्मेंटरी इसको भी देखा ओल दैट ब्रीट्स को देखा इन्होंने भारत की पहचान दुनिया भर में बनाई है और आशा करता हूं आज भी दुनिया के इस मंच पे जहां इफी का 54 एडिशन होने जा रहा है एक शांदार काम होने जा रहा है इसलिमफ स्वेल रहा है न लिए जा पिदिए लिए फिछ लिए लिस है प्राइसन थैजर ब्राट फटूड विंट है यंदर बिकल्स बासरस्ट यंडिष्वा देखा उन्मान्न थेट्टी घट पिंच बिए हैं अब्रश ओं प्रश्वें इसजर्व रोट विस्वार मकल इफिय एफियज फॉर्टफर म्हार ओंप एफिय वेड़िय था इफिय और वियार्ट है इफिया a lot of other people from the government etc., etc., some international diaspora and so I love Goa. I come here very often, it's one of my favourite cities so whenever I land in Goa, it's a happy feeling. IFIe and Goa as like a strong association my name is always sitting in my mind. Aquarat always at the front of the山, such as music industry and our film industry is very active in the city, it is globally spoken or talked about and IFIe is that one platform where the world comes together कि अज़ेधे अज़ी निखिए और खेधी को डिए फिल्म को ज़ेदेधे के दो सब्सक्राइद है। अज़ने इंग टाल ज़ेधे कम प्रफिल्म आथे पिर्फिलीहान। ज़ें भीडिसाहत को गाता तेर्फिल्म पाज़ा जाया करता। जसकी राह लोग अतुरता से देखते हैं यहां आने के लिए इसमें सम्मिलित होने के लिए और बहुत अपने आपको गरोशाली भी महसूस करते हैं जब यहां आते हैं यह चाउपनवा इंटरनाशनल फिल्म फिसिवल है इंडिया का और सभी को शुब कामना है और बहुत सारी फिल्मे हैं मैं तो तीं-चार दिन रोखने वाला हूँ मैं सबी film stars और सबी film producer, film industry के सबी लोगों का गोउा के लोगों की طرف से गोउा के सरकार की طرف से मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ निच्छी दिरूप से आगे आने वाले आट दिन के लिए फिल्मी महोद सो गोउा में बना रहेगा तो फिर सबका गोव में स्वागत है, गोवा इस रडी फॉड इफी यह फिल्मे बहुत अच्छी है, चाहे कंपटेशन में हो, चाहे बहार कंपटेशन में ना हो हमारे जितने भी लोग यहाँ हैं, उनको बहुत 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 दुने के सबसे बहेतर फिल्में तखाई देंगे, यह बहुत अच्छी चुनी नहीं फिल्में I feel honored, because it's an honor to be here with all these companions of the cinema, I am really happy I think everything is special about IFP, यह तीसरा साल है, consecutive year, stirring committee पर हूँ तो इस साल जो हमने effort दिया है, थोड़ा हट के कुछ करना है, जिस तरह के हमारे इस साल के participation होंगे वो सब बहुत ही बहुत ही बहतरीन है, the performances and the kind of films we have brought in international films I think बहुत ही अच्छा वक्त सब का गुजरेगा यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है, because all the film है अच्छा यहाँ, I can identify with them because I am one of them only like a producer, a director and as an actor, बुरी महत करते हैं and then we wait for the judgment and we wait for so many things, I wish them all the way कोई चीज़ डिफ्रेंशेट होनी भी नहीं चाहिए, I think sab चीज़ों के लिए रहना चाहिए, because at the end of the day it's cinema, it's entertainment and the audience they are all kinds of people, and if they like this film or any other film, I think there is a big choice and entertainment for everyone Well, IFI is a platform where only Hindi films can show pan-India and international films can show the best of the best people come here so of course I am honored that I am here and I am going to perform, you know, on the platform Well, I am very very honored, बहुत गर्व महसूस कर रहे हूँ, क्योंकि इतने साल काम किया है इंडस्ट्री में और जब भी किसी आर्टिस की सराना की जाती है, या ऐसे अवार्स दिये जाते हैं और अच्छा काम करना है, प्रोचसाहित होते हैं और वही हो रहा है, I will try to do better and better work in the future एक से बढ़कर एक फिल्में, एक से बढ़कर एक सितारें, सरमा का ये महा कॉम्ब की बस ये तो है एक शुरुबात आए देखते हैं इफी दोवजाते इसके पहले दिन की कुछ और खास चल किया वादूखे है आए,uks牡 है के? आए.िवर्वादिवक कॉल्पonnत करे मैं मैंकर खास फिल्में. इवर्वादिवक के वादूसाद मैं? मैं प्लीज इन्वाइट रिनाउंड स्पानिश सिनमानोग्राफर होजे लूए आलकेन जो वर्ल में प्रोसन ट्यूपस को की लाइटिंग की तरह यूज करने वाले पहले इन्वाइटुरेफर हैं अईूज है अब लूज अब बाउस पॉड़ इनियस फ्रेंच फिंद लॉत्र यू घ्रोन पाया जो वर्ल्ल स्वेडिंग फिल्म प्रेंच फिर्टिसर जरोम पाया जो बीडिंग फिल्म मार्ची दूफिल्म के डिलपु है अग्स्राओड़ूर्णीर एंदे फिल्ट अव्यूरूर्णी टुछ टुछ फिल्मा moving forward Australian film producer Helen Laiq Australia के सब से respected creative producers में से एक इनकी films 30 से जादा film festivals में feature की गई है we are really proud to have you here Helen French film producer Catherine Dessert 15 countries में 100 से भी ज्यादा films प्रदूस करने वाली Catherine कुद में एक मिसाल है welcome Catherine it's an honor to have you here please welcome the prominent international filmmaker and a proud Indian Padma Shree Shekhar Kapoor of course and now it's time for a nice photo op for all the jury members together एक बार जोर्दार थालिया हो जाएं for all the legends together on the stage और कुछ नाम ऐसे भी होते हैं जो पूरे production के पीछे खड़े रहकर कहते हैं तुम करो मैं इस काम को दुनिया तक पहुंचाऊंगा और cinema के impact को दस गुना बढ़ाऊंगा अब हम ऐसे ही नाम को करेंगे celebrate and felicitate जिन्होंने पिछले दो साल से broadcasting partnership करके इसी को television और OTT के जरिये दुनिया के सौ से भी ज्यादा countries में पहुंचाया है the visionary, the mastermind of the broadcast world please welcome Mr. Kevin Waas CEO broadcast entertainment YCOM 18 नमस्कार आप लोग सोच रहे होंगे कौन सा नया अवार्ड शुरू हो गया Indian Film Personality of the Year अवार्ड होता था एक पहले लेकिन हमने कहा कि जिन्होंने दशकों तक भारतिये सेनेमा को अपना बहुत बड़ा योगदान दिया है और जैसे कहा कि चार दशकों से चार चांद लगाने वाली एनी वाइल्ड गैस एनी वाइल्ड गैस बिल्कुल ठीक कुछ जगा से वाज आई मोहिनी से लेके मादरी दिक्षे तक मादरी जी इस दब ये पहली बार अवार्ड दिया जा रहा है और पहला अवाड किसी और के नाम पर नहीं जो सबसे ज़्यादा डिजर्व करती हैं कोई और नहीं मादरी दिक्षे जी आप सब के सामने पीज पूट याँज तुगेदर फॉर मादरी दिक्षे दे मावरिक दे मेस्मराइजिंग पदमिश्री मादरी दिक्षे ये एक नाम नहीं है इंगिन सिनेमा का दिल है सतरा साल की उमर में डेब्यू करने वाली एक चोड़ी सी लड़की ने सब का दिल जीता था और सब का दिल बन गई है आज मादरी जी वैसे तो ये सम्मान आपको भारतिय सिनेमा में आपके एक बार जोरदार तालिया हो जाएं for the one and only Madhuri ji and thank you so much for entertaining us I'm so happy to be here today first of all आप सभी को मेरा नमशकार सब मंतरिक महदय जो ओडियंस में है मेरे फिल्म के सब को कलाकार यहां गोवा की पूरी जनता कसा असा thank you very much for this beautiful award for honoring me nearly 38 years in the industry and I've got to work with such wonderful directors and wonderful films with you know lovely co-actors and I'm very very fortunate that I got the right opportunities at the right time and thank you to all my fans for making this happen so thank you very much for all the love it's my privilege and honor to officially welcome you all to the 54th International Film Festival of India in Goa in 1902 long before the space organizations were even conceived or conceptualized a remarkable French film named A Trip to the Moon inspired by various sources Hoorley suggested the idea of space travel and sparked the possibility of travel to moon and today we see it happening India who has done it so beautifully the only country in the world with the successful Chandrayaan mission so it shows that the idea could be conceptualized during the movie but over a period of time even the government start thinking towards that side imagine a visionary work of art from over a century ago spread the seeds of scientific possibility and progress in people's mind isn't it fascinating how these ideas shape our world isn't that incredible the power of cinema I strongly believe that throughout its history cinema has captured and chiseled ideas imaginations and innovation such that it forms the driving force for peace progress and prosperity in a world which is increasingly distressed with division our movies are more than just entertainment they are significant part of how we live they affect everything from how we dress you can look at yourself for this function how you are dressed you look at your iconic actors on the screen and you dress yourself and who hasn't tried the classic Chulbul Pandey sunglasses the cultural impact of Indian cinema on the lives of not just Indians but also most South Asians and beyond is enormous of film by the film from the film from the film by the film प्रवास्तंस्ण भी बेहत शान्दार होने जा रहा है त्यूंकि इस बार भी रिकॉर्ड नंबर में प्रविष्ट्यां प्राप्त हुई है और रिकॉर्ड नंबर में कर दो कर दो हो सकता है कर्सक्राएंग कर्सक्राइब थाय। श्री अन्राख तकर नाने के लिए फिके लिए जाले के लिए लाग के लिए लागा लागा भश्स इस में करे के cantentes थनाय को जोब भी अडिय। It's an honor to be here with you celebrating the art of storytelling in the spirit of collaboration. The Film Bajar, like a bustling marketplace of ideas, is a heaven for filmmakers, producers and storytellers from all corners of the globe. It's a confluence of creativity and commerce, ideas and inspirations that form the building blocks of this thriving cinematic marketplace In its 17th year, the Film Bazaar has become an indispensable cornerstone of the iffy going beyond borders and evolving into one of the Asia's biggest film markets This year as India led the G20 presidency and we embraced the powerful mantra of Vasudev Kutamkam One Earth, One Family, One Future And this guiding principle resonated not only on the grand stages of the global diplomacy but also found its way into the heart of International Film Festival of India at Goa And on behalf of the entire team of Film Bazaar, we sincerely cannot wait to make you proud It's everyone who holds for a while अजस वाहर टखाय मेंगारे, आखाय मेंगारागे, अश्धात अश्धा अघरिया दविश्ना प्रदी आए पने भमेज़ कर देब दोशाई का लिए ग्ष्ट आई कर दोड़ा है हम इस फूस्था टो जूसारी यजब लिए टो को इस अना झाथ। यह तो बस एक शुरवात थी, पिक्चर तो अभी बाकी है। लेकिन आपको इस बात का अदाजा तो लगी गया होगा कि इफी का ये चववद बास सांस का रंग कितना शांदार और कितना भवे होने जा रहा है। तो बस यूही बने रही हमारे साथ इफी के रंग सिनमा के संग। और हम आपके लिए इफी 2023 की स्पेशल कवरिज लाते रहेंगे। फिलाल मुझे दीजी अजासत, नमस्कार।